एक मिलेनर की वाइफ एक जेनरलिस्ट को रिजा कर उसे अपनी स्टेप डॉडर्डर को किन्नाप करने का काम देती है फिर एक मर्डर के बाद सब कुछ चीज़े कॉम्प्लिकेट हो जाती है हलो फ्रेंड्स आज मैं आपको पार्लमेंट हो 1998 की एक हॉलिवड थ्रिलर मिस्ट्री मूवी एक्स्पेन करने वालो इस मूवी में अलग-अलग ट्विस्ट और टन्स आते है तो इस एक्सप्लेंशन को अंतक जरूर देखिएगा बिना खिसदेरी के एक्सप्लेंशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारे में गैरेक्टर जिसका नाम है हैरी पारवर इसको जेल में देख सकते है एक्चुली एक बहुती गलत तरीके से जो क्राइम उसने किया ही नहीं था इस वज़े से और जेल में था उसके केस में कुछ इंप्रूमेंट्स हुई और जजज को पता चला कि हैरी उस केस में इंवॉल्ट था ही नहीं तो इस वज़े से दो साल बाद उसे जेल से छोड़ दिया जाता है पर हैरी जजज पर भी बहुत ज़ादा गुसा था वो कहता है मेरे दो साल बरबात हो गए इसका हिसाब कोन देगा जेल से बाहर निकलने के बाद उसका ब्रदर इन लॉओ उसका वेट कर रहा था उसका ब्रदर इन लॉओ एक पुलीस में है तो उस पर वी ओ बहुत ज़ादा गुसा है कि पुलीस की वज़े से इस सब में फसा हुआ था ब्रदरीन लो कहता है क्या तुम फिर से पालमेटो वापस जाने वाले हो पालमेटो इस सिटी का नाम था हैरी इसमें थोड़ा भी इंटरेस्टेंड नहीं था पर तबी हैरी की एक्स गर्फरेंड उसे मिलने के लिए आई वो उसे कहता है अब बहुत सारे साल हो गए पर उसे कुछे बोलने नहीं देती टारिकली किस कर लेती इसके बाद क्या था अपनी गर्फरेंड के साथ वो पालमेटों में पहुँच गया सालों पहले उसकी गर्फरेंड आयन की चीज़े बनाती थी पर अब वो एक आर्टिस बन चुकी है उसका एक एक पीस ये हंड्रेड्स ओफ डॉलर्स के लिए जाता है वो प्रॉबरली अब सेटल हो चुकी थी हैरी को भी लगता है कि उसे कुछ काम ढूड़ना चाहिए ये ढूडने के लिए उस सिटी में गया पर आज उसे कोई भी काम नहीं मिला वो जारा वरीड था तुनीना उसे कहती है मेरा बहुत सारा आर्ट वर्क है इसे तुम डिलिवर कर सकते हो मेरे लिए काम कर सकते हो इस बहुत से हैरी का इगो अरट हो गया और वो गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है वो एक बार में आया हुआ था तब ये बहुत ही अमेर सी लड़की उसके पास से गुजरी वो फोन बूत पर जाकर कुछ बात करती है और अपनी पर्स पीछे ही छोड़के ये हैरी जाकर देख लेता है इसमें बहुत सारे पैसे थे तो थोड़े से हैरी ने इसमें से निकाल लिया अचानल से वो लड़की वापस आगी हैरी कहता है मैं तुम्हें पर्स लोटानी वाला था बार टेंडर ने सब देखा था तो कहता है कि तुम्हारे पैसे चेक कर लो उस लड़की ने कहा कि इसमें सारे पैसे है वो हैरी से कहती है क्यों ना मैं तुम्हारे लिए ड्रिंग बाई करू उसने उससे पुचा मुझे लगता है कि तुम्हें रिस्की काम करना अच्छा लगता है मेरे पास तुम्हारे ले एक काम है इसमें तुम्हें पैसे तो बहुत सारे मिलेंगे पर रिस्की है Harry पुचता है कि exactly काम क्या है इस लड़की ने उसे अपना नमबर दे दिया कहता है कि कल मुझे कॉल करना जाते वक्त उसे कहती है मेरी एक चीज तुमारे पास है एक्चुली हैरी ने उसके पर्स से पैसे निकाल लिये थे ये लेकर वहाँ से चली गई शाम में हैरी काम ढूंडे ढूंडे रिवर के पास आया जहाँ पर एक बोर्ट ओनर से बात करता है वह उसे एक बहुत ब्यूटिफुल सी बोट दिखी वो इसके बारे में बोर्ट ओनर से पुछता है तो बोर्ट ओनर ने का कि हमारे इस टाउन में मैल्रोक्स ये एक मिलिनेर आया हुआ है उसके एक वाइफ है और बेटी के नाम पर भी उसने एक बोट रखी हुई है अगली दिन हैरी की गल्फेंड नीना ये मैल्रोक्स के यहाई डिलिवरी देने के लिए जा रही थी तो हैरी कहता है कि मैं दे कर आता हूँ वो यहाँ बर कही दिए सी के पास एक हाउस रेंड करो वही वर हम बात करेंगे इसके बाद रात में मिसेस मल्रोक्स उसे मिलने के लिए हैरी को बता था कि वो खुछ ना कुछ तो illegal बात करेंगी इस वज़े से उसने tape recorder को on कर दिया मिसेस मल्रोक्स कह दिया तुम्हें मेरी daughter audit की kidnapping करनी पड ले में हम $500,000 की ransom मांगेंगे एक call तुम करोगे इसके 10% $50,000 यह हैरी को देने वाली थी यह सारी कुछ description देते हुए उसने हैरी को रिजाने की कोचिश की है हैरी भी उसकी beauty देखकर उसके साथ intimate हो जाता है यह काम करने के लिए ready था पर इससे पहले वो audit से मिलना चाहता था audit उसे मिलने के लिए आई हैरी वंडर करता है यह सारी चीज़े वो करना क्यों चाहती है actual में मिसेज मल रॉक्स ही उसकी step मदर है इस सारा प्लान उसी का था पर audit को भी पैसों की जरूरत होती है उन्हें हमेशा से जादा पैसे खर्च करने की आदत है audit जब तक 18 ऐसकी नहीं हो जाती है तब तक उसे पैसे काम आएंगे वो इसके बाद वो फिर से अपने फादर के पास वापस आ सकती है हैरी उसे कहता है कि अगर तुम्हें पुलिस ने पकड़ लिया तो एक सेकर में तुम सब कुछ बाते उगल दोगी इस पर उगुसा होगे उसे हिट करती है हैरी भी उसे शान दोकर कहता है अगर हमें इस सब करना है तो एक अच्छे ब्लैन की जरूरत पड़ेगी ये फिर सारी चीज़े फिक्स करते है अगली दिन हैरी की गल्फेंट नीना का एक्जिबिशन था इस एक्जिबिशन में मिस्स मल्रॉक्स भी आई हैरी ने अपने टाइप राइटर से नोट लिक कर मिस्स मल्रॉक्स को दे दिया इसमें लिखा था कि अपनी बेटी को अगर सही सलामत पाना चाते हो तुम्हें 500,000 डॉलर्स दे तो इसके साथ मिसेस मोल्राउस को उसने ओडेट के हेर्स दिया इसे सारी चीज़े बिलीविबल लगेगी अब इनका ब्लाइन था कि ओडेट अपने फ्रेंड के साथ एक कलब में जाएगी पर अचानक से वहाँ से कायब हो जाएगी सब को लगेगा कि ओडेट किन नैब हो गए पर ओडेट एक अच्छे से होटेल में जाकर सेफ ली रहेगी अब इनके इसी प्लान की execution चल रही थी audit club से बाहर आई और अपनी गाड़ी के पास आती है तब इसके गाड़ी को पीछे से किसी ने ठोक दिया उस आदमी के साथ वो जगड़ा करने लगे अगर है fight बढ़ जाती तो इनका plan प्लान प्रॉलम में आ जाता इसलिए हैरी पीछे सेया उस आदमी के सरबर मारकर audit को लेकर जाता है वो audit पर गुसा आता कहता है छोटी छोटी गलतिया बहुत ही महेंगी बढ़ती है उसने उसे पता है कि वो जेल में क्यों गया था इस टाउन में उसने river के पास बहुत सारी expensive cars देखी इसके उसने investigation की तो यहाँ पर illegal gambling चल रही थी इसे उसने report करना चाहा पर उसी के locker में 20,000 dollars में ले पुलिस को लगा कि हैरी भी इसमें involved होगा तो इस वज़े उसे जेल में डाल दिया गया था इसमें उसकी कोई भी गलती नहीं थी वो frustrated था कि उसके दो साल बरबाद हो गए तो इसी वज़े से अब एक काम करने के लिए रेडी हुआ था audit को सही से खैल रखने की instruction दे कर वहाँ से चला जाता है उसने फिर मॉल्रा उसको ransom के लिए call लगाया अगली दिन हैरी को लेने के लिए पुलिस आते है पुलिस टेशन जाने पर उसे पता चलता है कि उसके brother-in-law ने उसे बुला हुआ था एक्च्वल में पुलिस को audit की kidnapping के बार में पता चल चुका है वो चाहते थी कि प्रेस में किसी को भी इसके बार में पता ना चले हैरी पहले जनरल इस्ट हुआ करता था तो उसे इसके बार में पता है तो यही काम उसे वो दे देते है हैरी ने फिर audit को call लगया वो कहता है अभी क्या भी तुम वापस आ जाओ हमने आप तक कुछ भी गलत किया नहीं है audit इस बात के लिए नहीं मान थी हैरी फिर अपने brother-in-law के पास गया वो कहता है कि शायद audit कहीं भाग गई हो मैं भी ये ransom वेगरा सिर्फ एक prank हो सकती है brother-in-law ने कहा कि मुझे भी ऐसा ही लग रहा था पर audit ने घर पर call किया वो रो रही थी वो कह रही थी अगर उसके फादर ने पैसे नहीं दिये तो ये लोग उसे मार डालेंगे Harry इस बात पर बहुत ज़ादा घुसा हो गया वो मिस्स मॉल्रॉक्स को मिलने के लिए बुलाता है Harry ने उसे पूछा कि पुलिस को कैसे पता चल गया वो मिस्स मॉल्रॉक्स पर ही शक कर रहा था पर गहती है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया फिर से उसकी ब्यूटी देखकर उसके रिजाने की कोशिश देखकर वेसे उसकी बातों में आ जाता है ये दोनों इंटिमेट हो गए फिर Harry ने उसे का आज रात ही हमें रैंसम मागनी पड़ेगी उसने फिर ओड़ेट को फिर से सिटी में बुला लिया था उसने रात में मिसेस मॉल्डरॉस को कॉल कर कर एक जगा पर पैसे रखने के लिए बोल दिया सक्सेसफुली Harry ये पैसे लेकर आता है अब वो बहुत ही जादा खुश था अबने rain की हुए place पर वो बहुछा पर उसे डायरेकली audit की dead body वहाँ मिली वो बहुत डर जाता है उसे समझ मेंने आ रहा था कि क्या करना चाहिए उसने फिर audit की dead body ली और अबने कार में डाली इससे वो ठीकाने लगाने वाला था पर बहुत सारी बारिश होने लग गई थी एक कार को आगे देख नहीं पाया तो इस वज़े से उसकी गाड़ी साइड लेन से टकरा जाती है उसका टायर भी फ्लैट हो चुका था इसे वो फिक्स करने की कोशिश करता है पर तभी एक पुलिस ओफिसर पेट्रोल करता हो वह वहाँ पर पहुचा उसे गाड़ी के पेपल्स विगरबानता है हैरी ने का मेरा बेदर इनलोबी तुम्हाई साधी काम करता होगा यह पुलिस ओफिसर उससे जानता था तो हैरी के साथ वो और भी फ्रेंडली हो गया वो गहता है मैं तुम्हें फ्लाट टायर चेंज करने में हल्प कर सकता हो तुम्हारे डिक्की खोलो हम इगुमेंट्स निकालेंगे पर हैरी के डिक्की में ओडेट की डेट बोडी थी हैरी जरा सोचता है और डिक्की खोलते हो तो उसने चावी को तोड़ दिया पुलिस ओफिसर के पास अब और कोई आप्शन नहीं था वो कहता है मैं एक टोट ट्रक को कॉल करता हूँ वो तुम्हें घर पर सेफली छोड़ देगा इस मुसिबत से वो बाल बाल बज़ गया अब हैरी गाड़ी और ओडेट की बोडी के साथ घर में था वो आज राट टेंशन में ड्रिंग कर लेता है सुबा जब उठा तो उसे पुलिस टेशन से कॉल आया हुआ था नीना सारी चीज़े नोटिस करती है वो कहती है कल राट तुमने ड्रिंग किया आज कल तुम बहुत ही अलग अलग लग लग रहे हो हैरी कहता है कि उस लड़के के किन्नैबिंग केस की वज़े से मैं जरा डिस्टरब हूँ जहाँ पर पैसों के एक्स्चेंज होई थी उस क्राइम सिन पर हैरी को बुला गया था पुलीस यापर फूट प्रिंट्स देखते जो हैरी से मैच कर रहे थे पर उस वर कोई भी शक नहीं करता हैरी ने आज प्रेस को कंट्रोल करने का सही से काम किया Harry का brother-in-law से कहता है कि हमारे पास एक witness है उस रात audit का जिस आत्मी के साथ जगड़ा हुआ था ये वही witness था Harry उसके सामने निया था और जल्दी से वहाँ से भाग क्या फिर Harry जल्दी से घर आकर body को ठिकाने लगाने के कोशिश करने वाला था इसे पहले उसने bag निकाला ये open करते वहग निना उसे देख लेती है कहती कि इस bag में क्या है Harry ये bag उसे छुपा लेता है निना ने कहा कि ये लड़की के बारे मी ही है निना गराज में जा रही थी पर Harry उसे रोक लेता है निना समझ गे कियो लड़ की गराज में है हैरी रोने लग गया वो कहता है कि मैंने कुछ भी नहीं किया है उसे सब कुछ चीज़े बता लेता है उसने उसे पैसे दिखा है पर एक्चुल में अंदर सारी फेक नोट्स थी निना ने फिर मिसेस मल्रॉस के बारे में कुछ इन्फोर्मेशन निका ली उसे पता चला कि मिस्टर मल्रॉस का जो ड्राईवर है जिसका नाम है ड Cornelie उसके साथ मिसेस मल्रॉस का चक्कर चल रहा है इस सारे ब्लैंड में वो दोनों सामिल थे निना फिर डारेक्ली जाकर डॉनली से बात करती है कहती है हमारे पास audit की body है इसको तुमें ठीकाने लगाना पड़ेगा डॉनली कहता है कि मैं ऐसा क्यों करूंगा हैरी ने जो मिसेस मल्रॉस की tape बनाई थी एक tape वो डॉनली को सुनाती है ये evidence देखकर डॉनली भी एक काम करने के लिए ready था डॉनली निना से कहा इस tape में ज़रा आगे सुनो निना को हैरी के affair के बारे में पता चला वो उस पर बहुत जादा गुसा हो गई थी वो हैरी से बुच्छती कि तुमने इस सब किया क्यों हैरी कहता है कि वो बहुत ही beautiful थी मैं first गया था निना कहती कि तुम्हें इस सब illegal करने की ज़रूत नहीं थी हैरी ने कहा कि गलत evidence की वज़े से मेरे दो साल बरबात हो गए थे इस वज़े से वो गुसा था थोड़ी दिर में इनके पास डॉनली आया अपने साथ वो acid लेकर आया था audit की body को melt कर देते हैं इसके बाद वो उनसे tape का evidence लेकर चला गया फिर से हरी को उसके brother-in-law को call आता है brother-in-law उसे कहता है कि audit की dead body हमें मिली है ये dead body हरी ने जो place rain किया था यही पर मिली है अब question ये उठता है कि audit की dead body को उन्होंने अभी-भी melt कर दिया तो dead body किस की थी पुलीस के साथ हरी यहाँ पर भोजा तो dead body किसी और ये लड़की की थी मिसेस मल्रॉक्स ने एक actress को हरी के बास भेज़ा हुआ था ताकि हरी को लगे कि कोई भी kidnapping हो नहीं रही मिसेस मल्रॉक्स का हरी को इस case में फसाने का पूरा plan था अब जो dead body मिली है ये actual मल्रॉक्स की बेटी की dead body थी यहाँ पर पुलीस को जो witness मिला था ये भी देखने के लिए आया हुआ था ये हरी को पहजान लेता है और कहता है हरी ने इस audit को kidnapping किया था ये देखकर हरी जल्दी से woods में से यहाँ से भाग गया वो रात में directly मिसेस मल्रॉक्स के पास पहुचा वो उस पर बहुत जादा गुसा हो गया था पर मिसेस मल्रॉक्स कहती है ये सारा plan डॉनली का है वो मुझे भी इसमें फसार आया है वो उसे फिर से गिस करती है कहती है हम दोनों यहाँ से भाग जाते है पर हैरी इस बार फसने नहीं वाला था वो directly मल्रॉक्स के रूम में गया वो कहता है तुमारे wife ने यह सब plan बनाया था उसे सब कुछ सच सच बता देता है डॉनली रूम में और हैरी पन वो गन लगाता है मिसेज मल्रॉक्स भी वहाँ पर बोजी पर मिसेज मल्रॉक्स यह कोई और ओड लीडी थी एक्च्वल में अब तक हमें जो मिसेज मल्रॉक्स लग रही थी यह डॉनली की wife थी डॉनली और वो ये मिस्टर मलरॉस के हाँ पर सरवन्ट थे और उन्होंने मिलकर रीड ओडेट को किन्डाप करने का प्लान बनाये था मिस्टर मलरॉस हैरी पर बिलिव नहीं करते और उस पर बहुत ज़ादा गुसा हो गए थे वो डॉनली को ओडर करते है कि इसे लेकर जाकर मार डालो जहाँ पर इन्होंने फेक ओडेट की बॉड़ी मेल की थी यही पर डॉनली हैरी को लेकर आया हैरी की गल्फे नीना को भी उनने किन्नैप कर लिया था डॉनली और उसकी वाइफ मिलकर हैरी को आसेड में डालनी वाले थे तभी वहाँ पर पुलिस पहुच गए हैरी ने अल्डेड़े अपने ब्रदर इनलोग को सारी चीज़े बता दी थी सारे पुलिस यहाँ पर पहुच गए फाइट फाइट में डॉनली ही एसेड में गिर गया डॉनली की वाइफ को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया पर इसके साथ भी पुलिस ने हैरी को भी अरेस्ट गया क्योंकि उसने भी इनकी इसमें मदद की थी लास्ट में उसने पुलिस को सब कुछ बता दिया पर पहले तो उसने kidnapping में मदद की थी Harry ने सारी चीज़े expose की तो इस वज़े से उसे बहुती कम जेल होती है उसे अपने life में हमेशा से एक novel लिखना था पर कभी भी time नहीं मिलता था last time जब वो जेल में गया तो उसके बास लिखने के लिए एक अच्छी story नहीं थी पर इस बार उसके साथ जो भी हुआ इस सारी चीज़े वो लिख डालता है जेल से जब वो बाहर आया तो उसके पास पूरी book ready थी वो हमसे कहता है कि शायद मेरी book पर movie भी बन जाया और यही पर इस movie end हो जाती है वो पहले बहुत जादा लालज में आ गया था पर जब उसे बता चला कि वो फस रहा है तो उसने सब कुछ चीज़े पुलीस को सच-सच बता दी थी नीना से भी वो बहुत ही ट्रांसपरन रहा तो इस वज़े से दोनों एक साथ थे इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते अगर आपको explanation अचला लगा तो प्लीज इसे like कर दीज़ेगा यह बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमोई के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिये